Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, सभी नीट एस्पिरेंट अभी ये जानना चाह रहे हैं कि neet 2020 26 जुलाई को होगी या नहीं होगी। तो इस बात को हम सभी जानते हैं कि इसके दो ही पहलू हैं, या तो neet 2020 की एग्जाम 26 जुलाई को होगी या फिर neet 2020 की एग्जाम 26 जुलाई को नहीं होगी। तो इस वीडियो में हम इसके दोनों पहलुओं पर चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि neet 2020 का एग्जाम 26 जुलाई को क्यों नहीं हो सकता है। तो देश में कोविड 19 के दिन प्रतिदिन बढ़ रहे केसेस को देखते हुए ये थोड़ा चैलेंजिंग लग रहा है और विशेषज्ञों के अकॉर्डिंग ये जुलाई अगस्त में पीक वैल्यू पर रहने की संभावना है। इसके अलावा स्टूडेंट व उनके पेरेंट्स की भी neet 2020 postponed के लिए काफ़ी डिमांड है। इस सिचुएशन को देखते हुए आईसीएसआई ने सीएससीएस की जुलाई में होने वाली एग्जाम को 18 अगस्त से 28 अगस्त तक शिफ्ट कर दिया है। इन सब बातों को देखते हुए 26 जुलाई को एग्जाम कंडक्ट कर पाना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि स्टूडेंट को एग्जाम से ज़्यादा उसकी लाइफ की चिंता है। अब हम इसके दूसरे पहलू की बात करें कि 26 जुलाई को एग्जाम कंडक्ट हो सकती है, क्योंकि जिस तरह एम्स ने पीजी और बीएससी पोस्ट बेसिक और एमएससी नर्सिंग का एग्जाम कंडक्ट करवाया है, वैसे एनटीए भी नीट व जेई का एग्जाम कंडक्ट करवा सकता है। हाँ, हम इस बात को मानते हैं कि इसके लिए कैंडिडेट काफ़ी कम थे, सेंटर काफ़ी बढ़े हुए थे और जो एग्ज़ाम देने वाले कैंडिडेट थे वो पहले से इसके बारे में अवेयर थे, क्योंकि वो पहले इसका मेडिकल का कोर्स कर चुके हैं। और हम ये भी जानते हैं कि नीट में काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट हैं, पंद्रह लाख तिरानवे हज़ार स्टूडेंट हैं, तो इसमें अरेंजमेंट की ज़्यादा आवश्यकता होगी एनटीए को। हर डिस्ट्रिक्ट और ब्लॉक लेवल पर एग्जाम सेंटर बनाकर एग्जाम ली जा सकती है। ये थोड़ा मुश्किल ज़रूर है मगर नामुमकिन नहीं है। एग्जाम 26 जुलाई को हो सकता है। जब हम इन दोनों पहलुओं को देखते हैं तो स्टूडेंट को ही दोनों सिचुएशन में नुकसान है। अगर एग्जाम postponed होती है तब भी स्टूडेंट को नुकसान है और एग्जाम postponed नहीं होती है तब भी नुकसान है। तो वीडियो के अंत में निष्कर्ष यही निकलता है कि neet 2020 exam 26 जुलाई 2020 को ही होगा। अगर स्टूडेंट को ये लगे कि ये कैसे हो सकता है तो सिचुएशन 10 जुलाई तक थोड़ा कंट्रोल में आ जाए और हमें तो अभी यही मानकर चलना है कि एग्ज़ाम 26 जुलाई को ही होगा। अगर हम ये मान लें कि एग्ज़ाम postponed होगा और एग्ज़ाम 26 जुलाई को ही हो जाए तो हमें बड़ा नुकसान हो जाएगा, क्योंकि हम उस सिचुएशन में, उस कंडीशन में स्टडी नहीं कर पाएंगे और जो स्टूडेंट कंटिन्यू स्टडी कर रहा है वो आपसे आगे निकल चुका होगा। दोस्तों, ऐसे बहुत से स्टूडेंट हैं जो एग्जाम postponed या एग्जाम डेट की चिंता न करते हुए स्टडी में बुरी तरह से लगे हुए हैं।
वो इस बढ़े हुए समय का निरंतर फायदा उठा रहे हैं और वो 26 जुलाई का टारगेट लेकर कंटिन्यू स्टडी में लगे हुए हैं। अगर आप भी ऐसे स्टूडेंट में से एक हैं तो ये बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आपको भी उन जैसा बनना होगा, आपको भी 26 जुलाई का टारगेट लेकर स्टडी करनी होगी। बस मैं अपनी बात यहीं ख़त्म करते हुए आपको कहना चाहूँगा कि अपने स्टडी में कोई कमी मत रहने दो। करत करत अभ्यास वाली बात दिमाग में रखो, जितना ज़्यादा रिवीजन करोगे उतना ही फायदा होगा। दिमाग में एक ही बात बैठा लो कि neet 2020 का एग्जाम 26 जुलाई को ही होगा और उस दिन मेरे को बेस्ट देना है। अगर इसके बारे में जैसे ही कोई अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तब तक के लिए टेंशन फ्री होकर स्टडी करो, आप अवश्य ही सफल होंगे। जय हिंद।